हाँ तो पिछली कच्छा में बच्छे उंगलों क्या पढ़ लिए थे कि क्लूज बैकिंग कितने तरह से होगी यानि सॉलिड में कडो का एरेंजमेंट बेवस्ता कैसे टू-दैमेंशिनल होगा थ्री-दैमेंशिनल होगा अब अब नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे कि जब करनों को वायड्स वायड्स और इंटरिस्टीशियल साइट तो वायड्स या इंटरिस्टीशियल साइट किस हो गया जैसे अब करनों को ऐसे देख रहे हैं इसे एर्रेंज किया है ऐसे एर्रेंज कर दालों कि तो हम लोक देख रही है कि यहां पे एं़काविश साथ होन हम क्या कहेंगे वाइट the space surrounded by spheres the vacant space surrounded by spheres known as wide of interstitial site तो यहां पर यह वाइड कितने तरह से ओस्पता है यह दो प्रकार का बगार दो प्रकार में एक कहते हैं टेट्राहेट्रल वाइड तो टेट्राहेट्रल वाइड और आक्टाहेट्रल वाइड तो हम देखें कैसे टेट्राहेड्रल या आक्टाहेड्रल बनेंगे तो टाइप ऑफ वाइड्स दो तरह की एक को उन कह रहे हैं समझे तो सफल की है जिसको कहते हैं टेट्राहेड्रल वा या दूसरे को कहेंगे ऑक्ता हेड्रल वाइड या इंटरिस्टिशन साइट इस खाल गवेकेंट स्पेस तो अग्टेट्र हेड्र में क्या होगा एक प्लेन में तीन एटम ऐसे रहेंगे इसे रहें तो तीन से गिरा अब हम इसी स्पेस को बताते हैं इसके सेंटर से तो एक ट्राइंगल वन जाएगा नीचे और एक एटम इसी के ऊपर रख दें ऊपर वाले को हम ऐसे ऊपर बना लें यहां पर इसके ऊपर है इस वाइड पर जो खालिस्तान यह गर्थ बन रहा है गुरूव यह डेप्रेशन कहते हैं इसी के ऊपर रखें अब इसके सेंटर को जो इसके ऊपर रखा हुआ है इसके सेंटर को यह इससे मिला दें इसको ऐसे मिला दें तो एक नीचे ट्रेंगल हो गया और इस पॉइंट पर लिए तो तो तीन नीचे प्लीन में रहेगा और उपर उसके रहेगा तो ऐसा वाइड बना उन्चारों के बीच कह जो बीतर खाली स्थान बनेगा वुश को के टेट्रावड्रल वाइड तो तो वो कैसे डिफाइन कर लेंगे दाइस स्पेस वैकेंटी स्पेस सराउंडेट बाई फोर एक्टम एरेज ट्राइटर है यह चार परमाड समचे तुस्पल किया ब्यवस्था में एरेंज रहे हैं और उनके बीच जो खाले इस्थान बनता है उसी पहुते हैं कि ट्राइडरल वा परमाडों का एक लेयर बना होगा है अब जिब दूसरा लेयर रहेंगे तो कहीं कहीं ऐसा होगा कि यह हम लोग दूसरा लेयर यहां भी शाइब यह तीन ऐसे हैं तो इस बर क्या होगा है एक यहां परमाड हो जाए एक यहां परमाड हो जाए और एक यहां परमाड हो जाए तो एक नीचे वाले का ट्रेंगल कैसे था ऐसे खालिस्ता और उपर वाले का ट्रेंगल यहां दो एक चोड़ा यह दू है कि याले टीम मीचे ऐसे एक हैं है दो और यह पिए और जो दूसरा लेट देखे एक वाइड यहां बना और दूसरे का बनेगा तब इसका विवाइड उसी के उपर बना लेकिन एक ट्रेंगल यह नीचे था यह नीचे उपर वाले का ट्रेंगल उसाटा कि इस थाम स्क्षान या इस को क्या कहलेंगे उप्ता और यहां चैनल और यहां चैनल नीचे और इन दोनों के जो खाले स्थानी जगा बन रहा है जिसमें एक ट्रेंगल नीचे की तरफ बन रहा है एक ट्रेंगल ऊपर की तरफ जिसका सिर्स एपिक कहते हैं और यह दो तरह के उठते हैं अब इन दोनों में एक रिलेशन जानना जरूरी है उससे कुछ कोश्चन हम लोग सॉल्व कर पाती है हाँ एक बात यह ध्यान रखेंगे कि जब हम लोग थ्री डाइमेंशनल में जो देखे थे एक लेयर बिशाय दूसरा लेयर तीसरा लेयर तो जब पौश सारे लेयर बन जाएंगे कि छो दोनों ही यहीं पूरे लेक्स में उजो नेट्वर्क बन रहा है पार्टिकल का उसमें दोनों कहीं कहीं इस तरह का बनेगा पेदा नर्गत के दिल Cmx broadcasting and electricity like depends ऑन जोनों कहीं स закон vostre च Вас दॉन्ट mussteि और यह वस्यावीख त yam जितने एकम से इन पर फिस्ट्र लैटिस जितने से वह जालक बना हुआ है पूरन इकम उसमें और टेट्रहेडल वाइड की संख्या और अक्राइडल वाइड की संख्या में क्या अनुपात है अनुपात तो हम लोग यह देखते हैं कि सपूर्द है नंबर ओफ एकम जिससे ए एचित्ट्रहेडल वाइड इसके ड्वर्म नमबर वे Гार्ट जितना नमबर लेंगे और माहिए जालक बने गा उसके दो बूना टेट्रहेडल वाइड मानिंग और लॉप मालुपात्र वाइड्व अनुपात्त त्यों में और लिंगे और गॉक्तित्चन्सागर तो यह एक टाइप ओवाइट्स और वाइट्स में एक के साथ एक रिलेशन क्या होगा हुआ हां नेक्स टॉपिक अब हम लोग यह पाहेंगे कि जो डिफ्रेंट क्यूबिक यूनिट सेल्स देखे हैं आज डिफ्रेंट यूनिट से ऐसे का क्यूब सेंपल क्यूबिक टीस सेंटर बोडि सेंटर इस सब यहां थोड़ा सा इमेजिन करना है ठीक से एक पोश्यन एराइज सकता है कि हम कोई भी यूनिट से यह जैसे हम लोगों ने देखिया है कि इसको समझना थोड़ा सब केरफुली देखिए समझना जरूरी है यहां एक और सिंपल क्यूंट फेस सेंटर्ड नहीं है कि इस सेंटर्ड जो क्यूंट क्यूंट से रोगा है यहां फेसेज कॉर्णर के साथ साथ फेसेज़ पर थे यहां यहां है सारे फेसेज वहीं तो यह कुश्य यहां है हम फाइंड क्या करने जा रहे हैं एटम का रेडियस यह जो सफीर है इसका हम लोगों रेडियस आर फैंड करना तो कोशन यह रहा है जो सब में एटम समान ही है से भी है तो फिर रेडियस कैसे बदल जाएगा रेडियस बदलेगा क्योंकि साइंस में हमारे पास जो मिजरिंग लिमिट है हम कहां तक मीजर कर पाएंगे और किस मेथड से कर पाएंगे कि तो उसके खाड़िंग है मीजर कर सकते हैं ठीक है तो उतर क्य Quarter ह reca He कि हम यहां सबसे पहले क्या रहती किसे limit में 2 सब्सेनि य रिंस एटम क्या है जो नैवरिंग प्रैश के बीच का वह सबसे कब सरभ हैं इनके बीच का डिस्टेंस निकाल ले और वो डिस्टेंस जैसे हम पहली बार में उन्हें बताया कि यह देखने में दूर दूर है इनको पास समझेंगे नियर्स निवरिं डिस्टेंस पाइंट करन्य जो सबसे नज्दीक केंडिक दूरी और यह दोनों उसको हनुआ है तो सब में नियरेस्ट एटम जो होंगे सबसे नजदीक वाले वो अलग अलग होगे यहां जैसे दोनों कॉर्णर पर हैं यहां क्या होगा जो फेस पर हैं ऐसे एक फेस हैं और एक बीच में हैं तो हम लोग यहां यह समझ सकते हैं कि इस से नजदीक यह एकर तो यहां पर एक डेस्टिंश सम्प्राइब एक तो यहां पर पर एक ह久 ह्ता है तो येरेस्ट नेवरेंगल डिस्टिंश एंसरीं यहां तो क्योंकि नेरेस्ठ न्यवरेंग डिस्टेंस सब में अलग-अलग आता है इसलिए एटम की की रेडियस भी अलग अलग आती है अब ऐसा क्यों है ऐसा इसलिए है कि हमारे पास चुछ फैक्टिकल मिजरिंग मेथड है उसके अंगार हम दो निकटस्ट पर माड़ोग के केंद्रक के बीच की दूरी को हम फाइंड कर पाते हैं और फिर मैथमेटिकल उसको हाफ करके रेड पहले क्यूबिक में फिस इंटर्ड में बॉडी सिंटर्ड में तो ध्यान देखेंगे कैसे वो पाइथा वोर्स की पर्मीर विछी है तो अंडू क्या पढ़ने जा रहे हैं रिलेशन रिलेशन बीट्वेन निलेशन बीट्वेन नियरेस्ट नेवरीग नेरेस्ट नेवलिंग डिस्टेंस दी एंड रेडियस ऑफ एक्टम इस्मॉल नेरेस्ट नेवलिंग डिस्टेंस पहले फाइंट करेंगे और और उससे फाइंट कर लेंगे तो पहला जैसे हैं मेरा है। सिंपल क्यूब में हैं कैसे पैसे क्यों तो सिंपल क्यूब में आप देख रहे हूं कि एक क्यूब हमने बना ली और इस ऐसे साथे कार्नर्स स्वै इटम्स भेसले विशने मैं हैं तो और suppose that, इस cube के यह जो A है, भुजा है, इसको हम मान लेते हैं A तो संभवत हम क्या समझ सकते हैं, कि यह nearest neighboring, क्यूब है, तो सारे A, A, A होईंगे, सारे जितने भी भुजा हैं, लंबाई चौड़ा यह उच्छाएं तो सब A, तो nearest neighboring distance यहां पर क्या हो जाएगा, D is equal to A, और A क्या कहेंगे, हम कह रहे हैं कि इसको उनको समझना close है, तो A में जैसे दो atom यह हैं, तो यह दोनों ऐसे placed हैं, तो इसका R और इसके center से यह दोनों मिलेंगे, इनके बीच का distance हो गया D, D is equal to A, और R के term में इसका radius और इस इकल तो A, then A is equal to R plus R, that is 2R, तो A हो गया 2R, D is equal to क्या हो जाएगा, D is equal to, इसको में और क्या लेख सकते हैं, D, A की जगा, D, D is equal to 2R, therefore, अच्छा सॉरी, इसको आप ऐसे समझे, A is equal to 2R, यह हम, ऐसे समझे, D is equal to A, and R is equal to D by 2, D की जगा क्या लिख सके हैं, E by 2, तो यह R हो गया है, यह R और D में relation और इससे फिर हमने radius point कर ली, simple 2, अब इसी को, इसी को में face centered करेंगे, FCC, face centered में, तो face centered में आप क्या देखने हैं, इसके एक face हम बनाने पहले, और इस face के center में है, corner में है, हमको फाइल करना यह नहीं रिषने करेंगे, एक triangle यहां हो रहा है, इसमें जाए जाए एक triangle, A, B, C, अब हमारे लिए nearest neighboring distance D क्या हो, D is equal to A, A, C का आधा कर देंगे, तो इसे find हो जाएगा, A, C by 2, अब A, C find कर लेंगे, और उसी half कर देंगे, D निकल जाएगा, और D का half करेंगे, A, C क्या हो जाएगा, A, C is equal to under root Pythagoras के परमेह से, A, B square plus B, C square, A, B, यह भी A है और यह भी A है, मतलब A square plus A square, A, C is equal to A square plus A square, मतलब A, C is equal to under root 2 A square, यह भी A, C निकल जाएगा, A, C, अब D से निकल लेंगे, क्या हो जाएगा, D बराबर, A, C की वैलू आगे, under root 2 A by 2, अब इसको आप क्या लिख सकते हो, A is equal to A by root 2, यह D निकल गया, D की वैलू, और A, C से हम लोग, R क्या find कर लेंगे, D by 2, और D by 2 का मतलब, A by, A by root 2, तो A by 2 root 2, यह हो गया, R, तो इस तरह हम लोग, R की वैलू है, D की वैलू हमें याद रखनी होगी, Body-Centered, Body-Centered, Cubic-Unit-Centered, Body-Centered में आप देखोगी है, यह, एक Corners पर सरे एटम होगी, Cube है तो, लेकिन इसके साथी साथ, अब इसमें nearest to it होगी, Body में है पूरा, तो हम रोम की इस Corner से, क्योंकि बीच में आएगा, तभी हम Distance Find कर से, इस Corner से इस Corner पर लिए जाए, और फिर इसको बीच से, इस Base वाले से ऐसे, एक Triangle बनाने है, A इसको मान ले, ठीक है, A, B इसको मान ले, C यह हो गया, T तो हमको अब nearest neighboring distance, इन दोनों के distance find करना है, कुम क्या करेंगे, AD find कर लें किसी तरह, और AD का Half कर देंगे, यह nearest neighboring distance, AD by 2, अब AD कैसे find करेंगे, तो पहले हमको BC, BC हम लोग अभी उपर देखे हैं, कि इसकी value, यह एज सारा है, यह age क्या है, A, क्यों है तो, A, तो यह क्या है था, रूट 2, A, यह diagonal है, हम BC square plus CD square से root लेंगे, 2A square, 2A square, 2A square, root 2A आ जाएगा, तो यह होगा, रूट 2A यह होगे, A, इससे हम AD find करेंगे, तो जाएगा, फ्रॉम प्रैंडल, A, B, D, A, B, D में देखेंगे, AD, is equal to under root, AB square plus, BC square, B, D square, B, D square, B, D square, यह, AB क्यों है, क्यों है, A, plus, B, D क्यों है, root 2A, root 2A square, तो इसको आपक्या रिक्सेप्टे हो, A square, plus root 2A square, root 2A square 2, and A square, तो 1A square, and 2A square, तो जाएगा, root 3A square, AD होगे, AD की value आगे, तो इसको आप लेक्स सकते होगे, root 3A, AD find कर लिए, तो हम D find कर लिएंगे, nearest neighboring distance, मतलब root 3A by 2, यह होगे, nearest neighboring, और R find करना है, तो इसी का half करते है, D by 2, तो D by 2 करेंगे, तो R की value कितनी आ जाएगी, अंडर root 3A by 2 and 2, root 3 by 4A, यह होगे, R, तो ऐसे हम लोग सभी में, हम nearest neighboring distance D, और उसी का half करते, R की value find कर से, ओके, यह whites हो गया है, फिर nearest neighboring distance, और radius of atom in different unit cells, तो यह होगे, अब next topic हम लोगों को, radius ratio के बारे में पढ़ना है, वो next class में, ओके, तो solid में यह सब different, एक part यह हम लोगों को पढ़ना है, अब radius of atom हमने find कर ली, अब इसको आइनिक solid में explain करेंगे, ठीक है, radius ratio उससे फिर ऐसे lattice geometry determine करेंगे, तो वो next class में देखेंगे, ओके, जो in tenía एकimas हम जड़ाना है, दो आएको भी, दो आएका थिर्ट, अज़ हमदो कीदारी, एक पाई, एक्ड़ाना है, इसके हैं पाइकोब आटार में